Knowledge and education adda में। आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Ncert Science के क्लास सेवेंथ के चैप्टर फाइव के बारे में, जिसका नाम है अम्ल क्षारक और लवण, एसिड बेस एंड सॉल्ट। दोस्तों, इसके प्रीवियस वीडियो में हमने chapter one, two, three and four को कंप्लीट कर लिया था। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि यह चैप्टर ही है अम्ल क्षारक और लवण, तो हमें जानना है कि यह होता क्या है। तो सबसे पहले बात करते हैं कि आप अपने दैनिक जीवन में जैसे देखते होंगे नींबू, इमली, शक्कर वगैरह या सिरके, जो भी चीज़ें होती हैं इनका हम उपयोग करते हैं। तो क्या इन सब का स्वाद एक जैसा होता है? ऐसा तो नहीं है, कुछ खट्टा होता है, कुछ तीखा होता है, कुछ मीठा होता है और किसी भी पदार्थ का स्वाद जो है वो एक जैसा नहीं होता है। और यदि आपने उन पदार्थों को नहीं चखा है तो आप एक काम करिए, एक साड़ी बनाइए और उन पदार्थों को जो खाने योग्य हैं सिर्फ उन्हीं को चखिए और चख करके उनका स्वाद पता करिए। जैसे यहाँ पे दिया है नींबू का रस, संतरे का रस, सिरका, दही, इमली, शक्कर, नमक, आंवला, खाने का सोडा, अंगूर, कच्चा आम, खीरा, इन सभी चीज़ों को आप चख कर देखिए। और चेतावनी आपको ये दिया जा रहा है कि जो चीज़ें खाने योग्य हो उन्हीं को चखिए और जिनके बारे में आपको नहीं पता है उनको आप बिल्कुल भी टच मत करिए। तो इस तरह से आपको पता चलेगा कि कुछ का स्वाद जो है वो खट्टा है, कुछ का कड़वा है, तो कुछ का मीठा, तो कुछ का नमकीन है। तो इसमें से हमें ये पता चल रहा है कि जो सभी चीज़ें होती हैं उसमें से आ, उनका स्वाद जो है वो अलग-अलग होता है। तो सबसे पहले हम देखते हैं अम्ल और क्षारक क्या होता है। तो जैसे जैसे कि आपने दही देखा, नींबू का रस, संतरे का रस, सिरके का स्वाद, ये सब क्या होता है? खट्टा होता है। इन पदार्थों का स्वाद खट्टा होता है, इसीलिए इन्हें हम अम्ल यानी एसिड कहते हैं। तो ऐसे पदार्थ जिनका रासायनिक प्रकृति अम्लीय होती है, जिनकी रासायनिक प्रकृति क्या होती है? एसिडिक होती है। एसिड की उत्पत्ति लैटिन शब्द एसियर से हुई है, जिसका अर्थ होता है खट्टा। इन पदार्थों में पाए जाने वाले जो अम्ल होते हैं वो प्रा, प्राकृतिक अम्ल होते हैं। तो इस तरह से हमने जाना कि जो चीज़ें स्वाद में खट्टी होती हैं उन्हें हम एसिड कहते हैं। अब जैसे खाने का सोडा है, इसका स्वाद कैसा होता है? क्या इसका स्वाद भी खट्टा होता है? तो यदि नहीं तो इसका स्वाद कैसा होता है? तो जैसा कि आपने अगर आप कभी खाने वाले सोडे को चख के देखेंगे तो आपको थोड़ा सा उसका स्वाद कड़वा लगेगा और इसका मतलब है कि ये क्या है, अम्ल नहीं है। यदि आपने जैसे इसका विलयन लिया और उसको अपनी उंगलियों पर रगड़ेंगे, जो खाने वाला सोडा होता है, तो आपको लगेगा जैसे कोई साबुन है या चिकना जैसा लगता है। तो सामान्यतः ऐसे पदार्थ जिनका स्वाद कड़वा होता है और जो स्पर्श करने पर साबुन जैसे लगते हैं उन्हें हम क्षारक कहते हैं और इन पदार्थों की प्रकृति जो है वो क्षारकीय कहलाती है। यदि हम किसी पदार्थ को चख नहीं सकते तो हमें तो हमें उसकी प्रकृति कैसे ज्ञात होगी? जैसे आपको कहा गया कि आप क्या सभी पदार्थ को चख चख कर बता सकते हैं कि वो कैसा स्वाद है, तो हमेशा चखा नहीं जा सकता। उसके लिए आपको कुछ प्रयोग करने पड़ेंगे जिससे आपको ये पता चल जाएगा कि कौन सा पदार्थ अम्लीय है और कौन सा पदार्थ क्षारीय है। तो कोई पदार्थ अम्लीय है या क्षारीय, इसका परीक्षण करने के लिए एक विशेष प्रकार के पदार्थों का उपयोग किया जाता है। तो उसे हम क्या कहते हैं दोस्तों? सूचक कहते हैं। तो इस तरह से सूचक क्या होता है? सूचक जो होते हैं, सूचकों को जब किसी अम्लीय अथवा क्षारकीय पदार्थ युक्त विलयन में मिलाया जाता है तो उनका रंग बदल जाता है। जैसे कि हल्दी, लिटमस, गुड़हल की पंखुड़ियाँ क्या है, प्राकृतिक सूचक के रूप में जानी जाती हैं। तो ये सभी चीज़ें क्या हैं, सूचक के अंतर्गत आती हैं। तो दोस्तों सूचक ही ऐसा होता है जो कि यह बताता है कि तो जैसे कि यहाँ पर आपको एक चार्ट बनाया गया है, टेबल, उसमें आपको बताया गया है दोस्तों कि इसमें कौन-कौन सी चीज़ें हैं। यहाँ पर थोड़ा सा आपको धुंधला सा दिख रहा होगा, तो इसको मैं अभी आपको जूम करके दिखा दूँगी। स्क्रीन पर आप जैसे कि देख रहे होंगे, इसमें क्या दिया हुआ है, अम्ल का नाम दिया हुआ है और यह किसमें पाया जाता है वह दिया हुआ है। जैसे क्या है, एसिटिक एसिड। एसिटिक एसिड किसमें पाया जाता है दोस्तों? सिरके में पाया जाता है। इसी टाइप से आप देख रहे होंगे जैसे कि फॉर्मिक एसिड। फॉर्मिक एसिड किसमें पाया जाता है दोस्तों? फॉर्मिक एसिड जो है वो चींटी के डंक में पाया जाता है। साइट्रिक एसिड किसमें पाया जाता है? नींबू के कुल के जितने भी पौधे होते हैं, जितने भी नींबू के कुल के फल होते हैं उन्हें सिट्रस कहते हैं। जैसे नींबू हो गया, संतरा हो गया, तो आंवले वगैरह हो गए, ये सभी क्या है, इसमें साइट्रिक एसिड पाया जाता है। फिर देखते हैं लैक्टिक एसिड, तो लैक्टिक एसिड दही में पाया जाता है। ऑक्जेलिक एसिड पालक में पाया जाता है। एस्कॉर्बिक एसिड जिसमें विटामिन सी होता है, ये आंवले, सिट्रस फल यानी कि वही नींबू, संतरे वगैरह में पाया जाता है। और टार्ट्रिक एसिड जो है यह इमली, अंगूर, कच्चे आम आदि में पाया जाता है। और ये सभी चीज़ें जो बताई गई ये सभी प्राकृतिक रूप में पाए जाने वाले अम्ल हैं। अब हम देखते हैं दोस्तों यहाँ पे क्षारक का नाम और यह किसमें पाया जाता है। तो सबसे पहला कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है, यह चूने के पानी में पाया जाता है। अमोनियम हाइड्रोक्साइड है या खिड़की के कांच आदि साफ करने के लिए उपयुक्त मार्जक होता है। सोडियम हाइड्रोक्साइड या फिर पोटेशियम हाइड्रोक्साइड जो है यह साबुन में पाया जाता है। और मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड जो है यह दूधिया मैग्नीशियम यानी कि मिल्क ऑफ मैग्नीशियम में पाया जाता है। तो दोस्तों इस टाइप से हमने देखा उपस्थित होता है। कुछ जो होती हैं वो प्राकृतिक होती हैं और कुछ जो होती हैं वो आर्टिफिशियल होती हैं। तो हमने देखा कि कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो अम्ल क्षार, जिसमें अम्ल या क्षार पाया जाता है। अब हम बात करते हैं हमारे आसपास के प्राकृतिक सूचक। जैसे कि हमने अभी जाना सूचक में कई सारी चीज़ें आपने देखी थी, लिटमस पढ़ा था भी मैंने, हमने प्राकृतिक सूचक आपको बताया कौन-कौन से होते हैं। लिटमस, उसके अलावा गुड़हल का जो फूल है यह भी प्राकृतिक सूचक ही काम का ही काम करता है। तो हम अभी इन सब चीज़ों के बारे में डिटेल से देखेंगे। तो सबसे पहले हम लिटमस के बारे में बात करते हैं। लिटमस क्या है? एक प्राकृतिक रंजक यानी कि प्राकृतिक रूप से सूचक होता है।
सबसे सामान्य रूप से उपयोग किया जाने वाला प्राकृतिक सूचक क्या है? लिटमस होता है और इसे लाइकेनों यानी कि शैवालों से निष्कर्षित किया जाता है। अब शैवालों से कैसे बनाया जाता है अभी आप देखेंगे डायग्राम में। तो जब इसे क्या किया जाता है, जब इसे अम्लीय विलयन में मिलाया जाता है तो यह लाल हो जाता है और जब यह क्षारीय विलयन में मिलाया जाता है तो नीला हो जाता है। दोस्तों ये बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है एग्जाम में कि लिटमस पेपर जो है वह अम्ल में कैसा रंग देता है और क्षार में कैसा देता है। लिटमस पेपर क्या चीज़ है, एक सूचक होता है और यह जो सूचक है लिटमस पेपर वाला, ये जो है अम्ल में लाल हो जाता है और क्षार में नीला हो जाता है। और विलयन के रूप में अथवा कागज़ की पट्टियों के रूप में ही ये हमेशा उपलब्ध होते हैं, जिन्हें हम लिटमस पत्र कहते हैं। और जनरली यह लाल और नीले रंग के रूप में उपलब्ध होते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, सबसे पहले देखिए लाइकेन से बनाया गया है, लाइकेन से, फिर उसके बाद ये हमारा क्या लिटमस, नीला लिटमस और लाल लिटमस, जो कि अभी उपयोग में लैब में किया जाएगा। और एसिड डालने पर ये रेड होता है और बेस डालने पर ये ब्लू हो जाता है। तो यहीं पर आपको एक्टिविटी 1.5 में भी आपसे बोला गया है कि आप क्या करिए, ऐसे एक कटोरा लीजिए, उसमें नींबू के रस को डालिए, फिर उसमें लिटमस को डालिए, तो देखिए कि उसका रंग क्या हो जाता है, लाल हो जाता है। फिर ऐसे ही आप क्या, आप जो है जिसको हम सिरका बोलते हैं, अरे खाने वाला सोडा कह सकते हैं, उसे ले लीजिए, या फिर आप जो भी डिटर्जेंट होते हैं या भी जितने भी साबुन वाले पदार्थ हैं उन सब में आपको पता है कि क्षार होता है, तो उसमें भी आप डाल के देखिए तो उसका रंग क्या हो जाएगा, नीला हो जाएगा। तो इस तरह से हमने देखा कि कैसे रंग जो है वो नीले हो सकते हैं। तो इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें क्षार के रूप में हो सकती है, जैसे शैम्पू हो गया, नमक हो गया, या शक्कर का विलयन हो गया, सिरका, बेकिंग सोडा यानी जो खाने का सोडा होता है, दूधिया मैग्नीशिया, धावन सोडा यानी कपड़े धोने वाले जो सोडा होते हैं वो, चूने का पानी, ये सभी क्या होता है, इन्हीं सबको डालेंगे तो इनमें जो है आपको पता चलेगा कि लिटमस में जो है, जैसे ही इसमें लिटमस पड़ा तो इसका कलर जो है ब्लू हो जाएगा। चूने का पानी बनाने के लिए किसी बोतल में आप चूने की मात्रा को ले सकते हैं, उसमें पानी डाल के कुछ देर के लिए हिला के रखिए तो देखिएगा वहाँ पे चूने का पानी बन जाएगा। जब वो अच्छे से बैठ जाएगा नीचे तो बन जाएगा चूने का पानी। अब यहाँ पर आपको सारणी में नोट करने के लिए कहा गया है कि आपने जो परीक्षण किया है और कौन सा विलयन यूज़ किया है और लाल लिटमस पर कैसा हुआ है और नीले लिटमस पर उसका प्रभाव कैसा हुआ है, फिर आप उसको सारणी में फिल कर सकते हैं। तो इस तरह से आपने देखा कि मतलब कि हमारी सूची में जो है इसमें कुछ ऐसे भी पदार्थ होते हैं जिनका प्रभाव जो है वो लिटमस पर नहीं पड़ता है। तो ऐसे विलयन जो लाल या नीले लिटमस पत्र के रंग को परिवर्तित नहीं करते उन्हें हम उदासीन विलयन कहते हैं। ऐसे पदार्थ ना तो अम्लीय होते हैं और ना ही क्षारीय होते हैं। हल्दी एक हमारा प्राकृतिक सूचक है। दोस्तों यहाँ पर अभी आपने जाना कि किस टाइप से हमारी जो विलयन होते हैं, कुछ ऐसे भी होते हैं जो ना तो एसिड होते हैं ना ही बेस होते हैं, उन्हें हम कहते हैं कि वो हमारा उदासीन विलयन है। जैसे कि जब अम्ल और क्षार मिलाएंगे तो वहाँ पे सॉल्ट बन जाता है जो कि उदासीन हो जाता है। अभी आप इसी चैप्टर में पढ़ेंगे। अब हम दूसरा इंडिकेटर ले लेते हैं जिसका, जिसको हम हल्दी कहते हैं। हल्दी भी एक प्राकृतिक सूचक है। यहाँ पर बहुत ही अच्छी बात बताई गई है, इसका यूज़ आप कैसे करिए। जैसे आप हल्दी ले लीजिए, उसको थोड़ा सा पानी में बनाकर पेस्ट बना लीजिए। फिर उसके बाद क्या करिए, इसमें थोड़ा सा नींबू का रस डालिए और उसके बाद क्या करिए, आप क्या देखते हैं कि इसमें क्या चेंजेस होता है। नींबू का रस डालने पर हल्दी के विलयन में कोई परिवर्तन नहीं होता है। यहाँ पर आप और भी चीज़ें डाल सकते हैं, जैसे यहाँ पर हल्दी के विलयन का प्रभाव देखना है तो नींबू का रस, संतरे का रस, सिरका, दूध, दूधिया मैग्नीशिया, खाने का सोडा, चूने का पानी, शक्कर, नमक, तो बहुत सारी चीज़ों को आप डाल कर देखेंगे ना तो यहाँ पर आपको एक चीज़ पता चलेगी कि जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हैं इस डायग्राम से कि जब हम क्या करते हैं, इस चूने के पानी में जब मतलब हल्दी के पेस्ट में जब हम चूने का पानी मिला करके, जैसे यहाँ देख रहे हैं आप कटोरे में घोल बनाया गया है, ले करके जब हम उसको किसी आ, मतलब कि जो हल्दी के पेस्ट में अगर बनाएंगे तो वो रेड कलर का देने लगता है, उसका कलर जो होता है वो रेड हो जाता है। तो इस तरह से हमने देखा कि जो हमारा जो हल्दी होता है ये क्या करता है कि एसिड में तो कोई कलर नहीं देता है, लेकिन बेस में जैसे ही जाता है तो ये रेड कलर देने लगता है। जैसा कि बूझो समझ चुका है कि जब उसकी सब्जी सब्जी वगैरह उसके शर्ट पे गिर जाती है, उसका कमीज जब हल्दी का दाग लग जाता है तो जब उसको साबुन से धोते हैं तो अक्सर वो लाल हो जाता है। तो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जहाँ साबुन का विलयन जो है वो क्षारकीय होता है। तो इस तरह से हमने समझा कि हल्दी का प्रभाव एसिड और बेस पर कैसे पड़ता है। अब दूसरा, अब हमारा तीसरा इंडिकेटर क्या है, गुड़हल का पुष्प, उसको ले लेते हैं। तो गुड़हल का पुष्प को आप अगर बनाना इंडिकेटर के रूप में तो सबसे पहले क्या करिए, उसके पुष्प की पंखुड़ियाँ को ले लीजिए, फिर उसको बीकर में रखिए, फिर उसमें थोड़ा सा गर्म जल मिला करके उसको उबालिए और तब तक उबालिए जब तक कि उसका कलर क्या ना हो जाए, पिंक कलर या अपना कलर ना छोड़ दे, गुड़हल का जो कलर होता है रेड कलर। तो इस तरह से यहाँ पर आपका इंडिकेटर बन के रेडी हो जाएगा। फिर उसके बाद आप क्या करिए, सूचक के रूप में प्रयोग करने के लिए उसकी चार या पाँच बूंदों का उपयोग करिए, पाँच पाँच बूंदों का उपयोग करिए और फिर उसमें देखिए कि क्या क्या होता है। तनु विलयन यानी शैम्पू का अगर तनु विलयन मिलाते हैं तो क्या होता है, और अगर नींबू का रस डालते हैं तो क्या होता है, सोडे का जल डालते हैं तो क्या होता है। इसी टाइप से sodium hydroxide, sodium hydrogen carbonate का विलयन, सिरका और शक्कर का विलयन, नमक का विलयन, ये सभी डालकर उसमें हम टेस्ट करेंगे। तो सूचक का अम्लीय और क्षारकीय और उदासीन विलयनों का क्या प्रभाव पड़ता है, यहाँ पर हम देखेंगे दोस्तों कि जो हमारा गुड़हल का पुष्प होता है, गुड़हल के पुष्प का सूचक अम्लीय विलयनों को गहरा गुलाबी कर देता है और क्षारीय विलयनों को हरा कर देता है। तो आप यहाँ पर देखिए किस टाइप से यहाँ पर जो है जैसे ही हमने गुड़हल का पुष्प डाला, मतलब उसका पुष्प का जो सूचक हमने बना लिया है वो जैसे ही हमने अम्ल में डाला तो उसका जो रंग है वो गुलाबी हो गया और यहाँ पर जो हमारा क्षारक है उसका रंग जो है वो ग्रीन हो गया। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि वो किस टाइप से इंडिकेटर बन के रेडी हो गया है। खाने के सोडे में भी आप ऐसे कर सकते हैं। तो इस टाइप से आप देख रहे हैं कि किस आ, कौन कौन सा कलर बना है, मतलब अम्लीय और क्षारीय और उदासीन सभी यहाँ पर क्या हो गया। अभी हमने उदासीन के बारे में नहीं पढ़ना है, हमने बस अम्लीय और क्षारीय के बारे में ही पढ़ा है। तो अब हम उदासीन के बारे में देखते हैं दोस्तों। तो उदासीन क्या होता है, जैसे कि यहाँ पर क्या है, आपको कुछ एक्टिविटीज़ बताई गई। तो पहले चलिए हम लोग एक्टिविटीज़ देख लेते हैं। यहाँ पे एक्टिविटी 5.4 बताया गया है कि जैसे आप मान लीजिए कि तनु विलयन को लेते हैं, ठीक, तनु विलयन का मतलब जिसमें वाटर की मात्रा क्या होती है, ज़्यादा होती है। जैसे कि हाइड्रो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल है, उसमें वाटर डालेंगे तो तनु विलयन बन जाएगा। सल्फ्यूरिक अम्ल, नाइट्रिक अम्ल, एसिटिक अम्ल, sodium hydroxide, ammonium hydroxide, calcium hydroxide यानी कि चूने का पानी, इन सभी को ले लेते हैं और इन प्रत्येक विलयन को हम तीनों सूचकों के प्रभाव को प्रदर्शित करके देखेंगे। तो क्या प्रभाव पड़ता है इन सब का, इस इसको आप करके देख सकते हैं। और इसमें यह भी चेतावनी बताई गई है कि जो अम्ल और क्षार होते हैं उनको रख रखाव को बहुत ही सावधानी से, मतलब सावधानी बरतना चाहिए, क्योंकि जैसे ही अम्ल किसी त्वचा पे पड़ता है ना तो जलन उत्पन्न होने लगती है और उससे हानि होती है। और कभी-कभी तो वहाँ पर क्या होता है कि मतलब चोट जैसे फोड़े फुंसी वगैरह भी निकल सकते हैं, तो इसलिए सावधानी बरतनी चाहिए। अब हम पढ़ते हैं उदासीनीकरण क्या होता है। हमने पढ़ा है कि अम्ल नीले लिटमस को लाल कर देता है और क्षारक जो है वो लाल लिटमस को नीला कर देता है। तो अब हम यह देखते हैं कि जब किसी अम्ल को किसी क्षारक में मिला जाता है तो क्या होता है। अब हम दोनों को मिला कर देखते हैं। हम उस सूचक का उपयोग करने जा रहे हैं जिसके बारे में अभी तक आपने नहीं पढ़ा होगा, जैसे फिनोप्थिलिन। फिनोप्थिलिन के बारे में अभी आपने नहीं सुना होगा, ये भी एक सूचक होता है। तो एक्टिविटी 5.5 में हमसे कहा है कि एक परख नली लीजिए, उसमें एक चौथाई मतलब तनु हाइड्रोक्लोरिक एच लीजिए, ठीक है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल यानी एच को लीजिए, फिर इसमें रंग, इसका जो रंग है वो नोट कीजिए। फिर उसके बाद फिनोप्थिलिन विलयन के रंग को भी नोट कीजिए और उसके बाद उसमें दो तीन बूंद को मिलाइए और धीरे धीरे परख नली को हिलाइए तो क्या होता है। आप यहाँ पे देख रहे होंगे जब हमने क्या किया कि यहाँ पर हमने जब क्षारक था और उसमें अम्ल और सूचक को मिलाया, मतलब अम्ल सूचक को मिलाया तो कुछ नहीं हुआ, लेकिन जब हमने यहाँ पर क्या किया, जब उदासीन की प्रक्रिया देखी तो यहाँ पर उसका जो कलर है वो ब्लू पिंक हो रहा है। यहाँ पर आप समझ सकते हैं कैसे कि अम्लीय विलयन में ड्रॉपर से सोडियम हाइड्रोक्साइड की बूंद को डालिए और परख नली को धीरे धीरे हिलाइए, क्या इसमें कोई परिवर्तन होता है? विलयन को निरंतर हिलाते हुए बूंद बूंद करके सोडियम हाइड्रोक्साइड विलयन डालना तब तक जारी रखिए जब तक कि उसका गुलाबी रंग ना आ जाए। अब इसे तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की एक बूंद मिलाइए तो क्या देखते हैं, पुनः पुनः जो रंग है वो रंगहीन हो जाता है विलयन का। फिर से सोडियम हाइड्रोक्साइड की बूंद मिलाइए तो क्या होता है, फिर से गुलाबी हो जाता है। तो इससे यह स्पष्ट है कि जब किसी क्षार जब विलयन क्षारीय होता है तो फिनोप्थिलीन क्या होता है, गुलाबी रंग देता है, और जब विलयन अम्लीय होता है तो यह रंगहीन होता है, होता रहता है। तो इस तरह से आप इस डायग्राम में भी समझ सकते हैं कि जैसे यहाँ पर हमारा क्या है, जब हमारा क्या था, अम्ल सूचक था, ठीक है, अम्ल में हमने सूचक डाला तो कोई कलर नहीं दिया। फिर जैसे हमने क्षार डालना शुरू किया और धीरे धीरे वो गुलाबी हो गया इस कलर का। तो इस तरह से क्षारीय विलयन में जो फिनोप्थिलीन होता है वो गुलाबी रंग देता है। और जब किसी अम्लीय विलयन में क्षारीय विलयन को मिलाया जाता है तो दोनों विलयन एक दूसरे के प्रभाव को उदासीन कर देते हैं। और जब किसी अम्ल और क्षार के विलयन को विलयन के विलयन को उचित मात्रा में मिलाया जाता है तो विलयन की प्रकृति ना तो अम्लीय रह जाती है और ना ही क्षारीय। दूसरे शब्दों में हम यह बोल सकते हैं कि अम्ल तथा क्षारक दोनों की प्रकृति लुप्त हो जाती है और इस प्रकार बना विलयन ना तो अम्लीय होता है और ना ही क्षारीय। और यह क्रिया कैसी होती है, उदासीनीकरण। और एक चीज़ और आप देखेंगे कि उदासीनीकरण अभिक्रिया में हमेशा क्या होती है, ऊष्मा निकलती है, यानी ऊष्मा निर्मुक्त होती है और निर्मुक्त ऊष्मा अभिक्रिया से मतलब ऊष्मा से अभिक्रिया मिश्रण का ताप जो है वो बढ़ जाता है। तो उदासीनीकरण अभि उदासीनीकरण अभिक्रिया में नया पदार्थ निर्मित होता है जो कि लवण कहलाता है। लवण क्या होता है, लवण अम्लीय, क्षारीय अथवा उदासीन प्रकृति का हो सकता है। अतः उदासीनीकरण को हम निम्न रूप से परिभाषित कर सकते हैं, जैसे किसी अम्ल और क्षारक के बीच होने वाली अभिक्रिया उदासीनीकरण अभिक्रिया कहलाती है और इस प्रक्रम में ऊष्मा के निर्मुक्त होने के साथ साथ लवण और जल निर्मित होते होते हैं। तो जैसे कि आप देख रहे हैं कि अम्ल और क्षार को जब हम मिलाते हैं तो क्या बनता है, वहाँ पर लवण बनता है और वहाँ पर ऊष्मा भी निकलती है। दोस्तों आपने एक चीज़ और देखा होगा कि जब वर्षा के जल में अम्ल की मात्रा अत्यधिक होती है तो वह अम्ल वर्षा कहलाती है। अम्ल वर्षा क्या होती है, आपने सुना होगा कि कभी अम्ल वर्षा के क्षतिकारी होने के बारे में बहुत बहुत बार आपने सुना होगा अम्ल वर्षा। तो यह क्या होता है कि आप पानी में आ, मतलब अम्ल मिल जाता है, तो यहाँ पर ऐसा ही कुछ होता है। यहाँ पर क्या होता है कि जब वर्षा का जल जब वर्षा का जल अम्लीय हो जाता है, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड जो है वह सल क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन ऑक्साइड जैसे जो गैसें होती हैं ये वायु में मिली हुई रहती हैं, आपको पता है। और ये क्या होता है कि जब मिल जाती हैं वर्षा के जल से तो यह कार्बन डाइऑक्साइड जो मिलेंगी तो कार्बनिक अम्ल बना लेती हैं, और सल्फर डाइऑक्साइड जब मिलता है तो सल्फ्यूरिक एसिड, और नाइट्रोजन डाइऑक्साइड जब मिलता है वर्षा के जल से तो यहाँ पर क्या बना लेता है, हमारा नाइट्रिक एसिड बना लेता है। तो इस टाइप से हमारा जो है यहाँ पर क्या बन जाता है, अम्ल वर्षा बन जाती है। और अम्ल वर्षा जो है वह भवनों, ऐतिहासिक इमारतों, पौधों और जंतुओं के लिए बहुत ही हानिकारक होता है, उनको क्षति पहुँचा सकता है। तो यहाँ से यहाँ से हमने देखा कि जैसे हमारा क्या है, एच टू ओ है दोस्तों, जैसे ये एच टू ओ क्या है, ये अम्ल वर्षा मतलब वर्षा का जल या वर्षा जो है उसका नॉर्मली वाटर का जो फॉर्मूला है वो एच टू ओ ही होगा। फिर उसी में अगर आप जैसे कि मान लीजिए आपने सी ओ टू मिला दिया और आपने क्या मिला दिया, एस ओ टू मिला दिया और आपने क्या मिला दिया, एन ओ टू मिला दिया। इन तीनों के साथ जब क्या होता है, ये वर्षा का जल रिएक्ट करता है ना, तो ये कार्बनिक एसिड, सल्फ्यूरिक एसिड और नाइट्रिक एसिड बनाता है, जो कि अम्लीय वर्षा कहलाता है और बहुत ही हानिकारक होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कैसे उदासीनीकरण अभिक्रिया बनती है। तो जैसे आप क्या लीजिए, आप एक एसिड ले लीजिए और एक बेस ले लीजिए। जैसे यहाँ पे एसिड लिया गया एच को और दूसरा बेस लिया गया एन ए ओ एच को, यानी सोडियम हाइड्रोक्साइड को। अब इन दोनों को मिलाएंगे तो यहाँ पे एन ए सी एल बनेगा। एन ए सी एल मतलब यहाँ पे एन ए सी एल का अर्थ है सोडियम क्लोराइड यानी नमक, जो हमारा नॉर्मल जो नमक है उसका ये फॉर्मूला होता है। और साथ में वहाँ पर ऊष्मा निकलती है और कुछ जल की मात्रा निकलती है। तो इस टाइप से हमने देखा कि कैसे यहाँ पे हमारी जो उदासीनीकरण की अभिक्रिया होती है। और बुझे हुए चूने के पानी में भी अगर हम मान लीजिए तनु सल्फ्यूरिक एसिड मिला रहे हैं तो भी अभिक्रिया का मिश्रण गर्म या ठंडा, मतलब गर्म हो जाएगा, फिर बाद में ठंडा भी हो जाएगा। फिर दैनिक जीवन में हम कुछ उदासीनीकरण के भी उदाहरण देख लेते हैं। जैसे हमने आप अपाचन के बारे में पढ़ा है दोस्तों, आपने अभी पढ़ा है यहाँ पे चैप्टर टू में डाइजेशन के बारे में, उसमें आपने देखा था कि स्टमक में क्या पाया जाता है, एच सी एल पाया जाता है, जो कि क्या बनाता है, खाना, खाने को हमारा एसिडिक बनाता है और खाना जो है वो सड़ने से बचता है। लेकिन अगर यही आमाशय में अम्ल की मात्रा क्या हो जाए, बहुत ज़्यादा हो जाए, तो कभी-कभी हमें क्या होती है, अपाचन की, मतलब अपाचन होने लगता है, यानी कि हमें बहुत ही कष्टदायक होने लगता है, यानी एसिड बन जाता है हमारे बेस, हमारे पेट में, कहते हैं कि गैस बन गई है। तो इसमें क्या होता है कि जब हम अपाचन की मुक्ति पाने के लिए हम इसमें दूधिया मैग्नीशिया जैसे कोई प्रति अम्ल को लेते हैं जिसमें मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड होता है, यह अत्यधिक अम्ल के प्रभाव को उदासीन कर देता है। तो इस टाइप से जैसे कि आपसे कहा कि एच सी एल को उदासीन करने के लिए हम मिल्क ऑफ मैग्नीशिया वहाँ पे मिला देते हैं और मिल्क ऑफ मैग्नीशिया मिलाने से क्या हो जाता है, वहाँ प्रभाव जो है वो अम्ल का वहाँ उदासीन हो जाता है। ऐसे ही आप चींटी के डंक या बर्रे या फिर और भी जो काटने वाले जैसे कि मधुमक्खी वगैरह हो गई तो सुना होगा उनके डंक से बहुत ही जलन होती है। उसमें ऐसा क्या होता है कि जब चींटी काटती है तो यह त्वचा में अम्लीय द्रव को डाल देती है और डंक के प्रभाव को नमी युक्त खाने का सोडा अथवा कैलेमाइट विलयन जिसे कहते हैं, मिलाकर जब हम उसमें डाल देंगे ना तो वहाँ पर जो जलन होगी वो ख़त्म हो जाएगी और वहाँ जो एसिड है वो उदासीन हो जाता है, जिसमें क्या होता है, जिंक कार्बोनेट होता है। तो इस टाइप से अगर आपको कभी चींटी काटे तो आप वहाँ पर क्या करिए, खाने वाले सोडे को डाल दीजिए तो आपको जलन ख़त्म हो जाएगी। और मृदा उपचार में जैसे आपने देखा होगा कि बहुत ज़्यादा रासायनिक उर्वरकों को अधिक मात्रा में अगर उपयोग किया जाता है तो मिट्टी को क्या बना देगा, अम्लीय बना देगा। और यदि हम मृदा अत्यधिक अम्लीय या अत्यधिक क्षारीय हो जाएगी अगर हमारी मिट्टी, तो पौधों के लिए क्या हो जाएगा, हानिकारक होगा, ये पौधों की अच्छी वृद्धि नहीं होती है। तो जब मृदा अत्यधिक अम्लीय होती है तो उसे बुझा हुआ चूना यानी कि कैल्शियम ऑक्साइड अथवा बुझा हुआ जैसे कैल्शियम ऑक्साइड जैसे क्षारकों से क्या करते हैं, उपचारित करते हैं। और यदि क्षारकीय हो तो इसमें जैव पदार्थ मिलाए जाते हैं। जैव पदार्थ क्या होता है, वो अम्ल, अम्ल होता है। तो अम्ल और क्षार किसी भी तरीके से बस अम्ल और क्षार को मिला दीजिए तो वहाँ पर वो जो क्रिया बनेगी वो उदासीन हो जाएगी और वहाँ पर अम्ल और क्षार का प्रभाव निष्क्रिय हो जाएगा। तो कारखानों का भी जो अपशिष्ट होता है वो अक्सर क्या होता है, उसमें अम्लीय पदार्थ मिले होते हैं और ऐसे पदार्थ अपशिष्ट पदार्थ को सीधे ही जलाशयों में नहीं बहाना चाहिए। अम्लीय पदार्थों को जलाशयों में बहाने से वहाँ की जो मछलियाँ या जलीय जीव होते हैं वो अम्ल से नष्ट हो सकते हैं। तो उनको बचाने के लिए हमें क्या करना चाहिए, कारखाने जो भी कारखाना होता है वहाँ से जो भी अपशिष्ट निकलता है उसको जलाशयों में या नदियों में डालने से पहले उसमें क्षारकीय पदार्थ मिला करके उसको जब उदासीन कर दिया जाता है तभी डाला जाता है और ऐसा करना भी चाहिए। तो इस तरह से हमने आज क्या-क्या चीज़ें सीखी। हमने सीखा कि अम्ल स्वाद में खट्टे होते हैं और सामान्यतः क्षारकों का स्वाद कड़वा होता है तथा इसका स्पर्श साबुन जैसा होता है। फिर हमने पढ़ा अम्ल नीले लिटमस को लाल कर देता है और क्षारक लाल लिटमस को नीला कर देता है और वे पदार्थ जो ना तो अम्लीय होते और ना ही क्षारीय उदासीन कहलाते हैं। ऐसे पदार्थ जो विलयन को ऐसे पदार्थों के विलयन जो अम्लीय क्षारकीय और उदासीन विलयन में भिन्न रंग दर्शाते हैं सूचक कहलाते हैं। अम्ल और क्षारक एक दूसरे को उदासीन करके लवण बनाते हैं। लवण अम्लीय, क्षारीय और उदासीन प्रकृति के होते हैं। तो आज हमने इन इन चीज़ों के बारे में बहुत ही अच्छे से डिस्कस किया। तो यहाँ पर आपको कुछ अभ्यास दिया गया, एक्सरसाइज। अगर आपने इस चैप्टर को अच्छे से पढ़ लिया है तो आप इसे आसानी से लगा सकते हैं और कोई प्रॉब्लम होगी तो आप कमेंट बॉक्स से हमसे पूछ भी सकते हैं कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, मैं आपको बता दूँगी। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो यहीं पे ख़त्म करते हैं। आपको हमारा ये आज का टॉपिक, आज का वीडियो कैसा लगा आप ज़रूर बताइएगा और हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you so much for watching.